पूरे भारत देश में स्वतंत्रता दिवस का तैयारी कर रहे हैं तो हमारे देश के आर्मी जवान जम्मू कश्मीर में आतंकवादी से लड़ रहे हैं। आज फिर जम्मू कश्मीर में आतंकवादी से लड़ते हुए सेना का एक कैप्टन शहीद हो गए हैं। शहादत से पूरे देश गमगीन हो चुका है। जम्मू कश्मीर के डोडा जिले में आतंकवादी और सुरक्षा बलों के बीच मुठभेड़ चल रही है। इस बीच इंडियन आर्मी की तरफ से पुष्टि की गई है कि इनकाउंटर के दौरान सेना का एक अफसर शहीद हो गया है। रक्षा अधिकारी ने बताया कि भारतीय सेना का 48 नेशनल राइफल के एक कैप्टन शहीद हो गए हैं। बता दें कि डोडा इलाके में सेना का ऑपरेशन अभी भी जारी है। इससे पहले खबर आई थी कि इलाके में एक आतंकवादी घायल हुए हैं, जिसके बाद सेना ने एंटी टेरर ऑपरेशन चलाया था। इस दौरान एम चार राइफल तीन बैग बरामद हुए हैं। बता दें कि डोडा जिले में पिछले महीने सेना और आतंकी के साथ मुठभेड़ हुई थी। आतंकवादी के साथ इनकाउंटर में गंभीर रूप से घायल हुए एक अधिकारी समेत पांच जवानों का इलाज के दौरान अस्पताल में मौत हो गई थी। मुठभेड़ तब हुई थी जब राष्ट्रीय राइफल और जम्मू कश्मीर पुलिस विशेष अभियान समूह एसओजी के जवानों ने डोडा शहर से लगभग 55 किलोमीटर दूर जम्मू कश्मीर के अनंतनाग में इससे पहले दो जवान शहीद हो चुके हैं, जबकि उस समय तीन जवान भी घायल हुए थे। लगातार हमारे देश के जवान शहीद होते जा रहे हैं। पिछले पाँच दिन का आंकड़ा निकाला जाए तो जम्मू कश्मीर में पाँच दिनों में चार जगह आतंकी हमला हुए हैं, जिसमें सेना का तीन जवान शहीद हुए हैं, जबकि चार जवान गंभीर रूप से घायल हुए हैं। वही बता दें कि लगातार हमारे देश के जवान शहीद होते ही जा रहे हैं। जम्मू कश्मीर में लगातार आतंकी हमला होते ही जा रहे हैं। मैं भगवान से सादर विनती प्रार्थना करता हूं, शहीद जवान का आत्मा को शांति मिले और इस दुख की घड़ी उनके परिजनों को दुख सहने की शक्ति मिले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।